बहुजन समाज की हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें Ambedkarite People's Voice और बेल आइकन दबाएं।
और फ्रेंड्स, मैं Noratram Loroli, आप देखना शुरू कर चुके हैं Ambedkarite People's Voice, एक हिस्ट्री सीटर। और आपको बता दें कि दलित उत्पीड़न के करीब छह से ज्यादा मुकदमे जिस व्यक्ति पर आ, लगे हुए हो, महिला से छेड़छाड़ का मामला हो, और आपको बता दें कि दलित महिला से छेड़छाड़, महिला दलितों की जमीन हड़पने जैसे गंभीर, आपको बता दें कि जिस व्यक्ति पर आरोप हो, क्या ऐसा नेता किसी की समाज सेवा कर सकता है? क्या वो व्यक्ति जिस पर 22 से ज्यादा आपको बता दें कि मुकदमे दर्ज हो, ऐसा नेता क्या समाज सेवी हो सकता है? यह कहना बहुत मुश्किल है। दरअसल आपको बता दें कि आजाद समाज पार्टी नई नई पार्टी बनी है। उत्तर प्रदेश में 2022 के चुनाव लड़ने के सपने देखे जा रहे हैं और 200-400 सीटों पर कैंडिडेट्स लड़ाने की भी बात उनकी तरफ से कही जा रही है। लेकिन उनके आजाद समाज पार्टी के उत्तर प्रदेश के प्रदेश प्रवक्ता एहसान खान को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। पुलिस ने गिरफ्तार करने के पीछे की वजह बताई है कि एहसान खान ने आंदोलन को समाप्त करने के एवज में लाखों रुपए और एक लग्जरी गाड़ी की मांग की थी। बताया जा रहा है कि चंद्रशेखर आजाद को बुलाने, आंदोलन करने जैसी बड़ी-बड़ी बातें भी उस ऑडियो क्लिप में की गई है। यह ऑडियो पुलिस की तरफ से जारी किया गया है। आपको बता दें कि यह प्रवक्ता जब बना था उससे पहले भी आपको बता दें कि च-, भी, अ, जो एहसान खान है उसके ऊपर सात से ज़्यादा मुकदमे दलित उत्पीड़न के लगे हुए थे। इसके अलावा आपको बता दें कि अन्य टोटल मुकदमे भी उस पर काफ़ी ज़्यादा मुकदमे लगे हुए थे। एक हिस्ट्री सीटर आपको बता दें कि उसे कहा जा सकता है। उसके बावजूद भी पार्टी की तरफ से उसे प्रदेश प्रवक्ता नियुक्त किया गया। उस व्यक्ति के ऊपर दलितों से छेड़छाड़, दलित महिलाओं के साथ गाली गलौज, दलित महिला के साथ आपको बता दें कि उत्पीड़न के साथ साथ दलितों की जमीन हड़पने जैसे आपको बता दें कि गंभीर मामले दर्ज हैं। और आपको बताने की कोशिश करें तो ऐसे व्यक्ति को यह एएसपी की तरफ से प्रदेश प्रवक्ता बनाया गया था। हालांकि मामले के तुल पकड़ने और मामले के सामने आने के बाद अब आजाद समाज पार्टी की तरफ से उस प्रवक्ता को निकाल दिया है। हालांकि एहसान खान को पुलिस ने भी गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया है और जेल में डालने के बाद अब उन्हें कब जमानत मिलेगी, कब वो बाहर आएंगे, ये तो कहना मुश्किल। लेकिन आजाद समाज पार्टी के इस करते से काफ़ी ज़्यादा छवि धूमिल हुई। लेकिन आजाद समाज पार्टी का सबसे बड़ा सवाल यही है कि एक ऐसा व्यक्ति को प्रदेश का प्रवक्ता पार्टी ने बिना कुछ सोचे समझे कैसे बना दिया। मिलेंगे इस नए वीडियो अपडेटों के साथ। अब तक आप चले तो विदा, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर करना बिल्कुल।